साम की समझ से परे ये ब्रह्मांड अद्भुत्यमतकारों से भरा है, जहां आत्मा अमर है और शरीर जन्म लेके मृत्यू पाता है, जिसने भी इस धर्ती पे जन्म लिया, उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसार में पूरा करना पड़ता है। और बताओ, हमारे यम बॉस कैसे है? तुमोंने कैसे जानते हो? अरे अपने जीनी है, यहां पहला चकर थोड़ी है, पहले भी आ चुका हूँ मैं। दो दो बार, वो कैसे? अरे लंबी कहानी है भई। यह स्वर्ग लोग है, यम राज के ओडर्र है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए। मतलब दर्शन होंगे, सही का ना? सही का फिर तो जीवन सफल हो गया, चलो जी धन्यवाद। मतलब लोग है लोग है, जीवाद। चलो चलो जीवाद। कर दो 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 झाल, प्रपकरात। ठाहर! झाल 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 करें है अाघ या याई या यद नामसी पाया किया दो कॉ नामसी बाया आज विष्णुजी कुछ विचलित दिख रहे थे काली शक्तियों के कारण उन्हें रोकना ही होगा हमें शिवजी उन्हें दंद स्वरूप अपने तीसरे नेत्र से भस्म कर देंगे स्वामी कुछ अशुब होने वाला है क्या अशुब होने वाला है एक समस्या ने जन्म लिया है इस समस्या का कोई समाधान है समाधान ने भी जन्म ले लिया है क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा क्यों नहीं जन्म और मृत्यू उत्पत्ति और विनाश ये सब विष्णुजी की लीला है ये बंगार राजु का बेटा रामू है और ये उनकी पत्नी सत्य भावा सम बहुत खुश थे पर तभी ये खुशी दुख में बदल गई रामू की पत्नी सीता का देहान धो गया उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया बंगार राजु बंगार राजु उसी दोरान उसके पड़ोसी रमेश के घर में एक बेटी ने जन्म लिया जिसका नाम रखा नाग लक्ष्मी बहुत शुबनक्षत्र में जन्म लिया है दोनों ने आगर इन दोनों का विवा हुआ तो साक्षाष शेव और पार्वती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इन दोनों का यह बात है हाँ बिलकुल रमीश बंगा राजो और नाग लक्ष्मी की जोड़ी शिव पार्वती की जोड़ी होगी दोनों की शादी करवा दे अरे अभी अभी तो नाम करन संसकार हुआ है रुग जौपंडेत विवा की सला तो देदी पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया उनमें साप और नेवले जैसी शत्रता होगी उन्हें अगाह करो कुंडिली में ऐसा नहीं है स्वामी कुंडिली मनुष्य बनाता है और भाग्य विधाता लिखता है अंगारों पर चलना होगा उन्हें सुनो मा रामू अब मेरा मन नहीं लगता है यापर बस अपने काम में विजी रहूँ यही अच्छा है मिरे लिए सोच रहा हूँ यूएस चला जाओ वहीं चॉप करना मिरे लिए सही होगा जब भी वक्त मिला करेगा आजाया करूँगा समझ सकती हूँ तुम का हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ बिटा सीता की यादों के साहरे ही जी लोंगा मा रही इस बच्चे को पालने की बाद तो आप है ना दुबारा इस टॉपे को मत निकालिएगा सत्य भामा ने माह और बाप दोनों का फर्ज निभाया बड़े भारी मन से उसे स्कूल में दाखिला दिलवाया इतने अच्छे दिन पर ये आसूँ एक नन्नी सी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोच बढ़ाई बोच लगती है वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है वो लड़की है हालात से समझाता कर लेगी आओ बेटा वह लड़कों के बीच बेटा ये हार मुझे देदो जाओ जाकर बैच जाओ बेटा जाओ अरे वाह पूरा अपने दादा जी पे गया है मतलब अरे आदी बंगार राजु ने इसी स्कूल में एडमिशन लिया है क्लास में बैठा है उसका खयाल रखना बिटा बंगार राजु का जर्म दिन उसकी दादी उत्सव की तरहे बनाती थी पूरे गाओं को भोजन करवा कर खालो बीटा बंगार राजु और नाग लक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही बच्चों कल क्लास मोरीटर का सिलक्षन है जो बनना चाहे अपना नाम लिखवा दे ये सुनकर छोटी सी नाग लक्ष्मी को एक दमाकेदार आइडिया सुझा ये सब क्या है नाग लक्ष्मी? तूद, मक्षन, बदाम, पिस्ताग, किश्मिश फल और सबजिया भी है आहाँ मास्टर जी आज क्लास मोरीटर को फाइनल सिलक्षन है ना? हाँ बेटर ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मोरीटर सबसे होनहार स्टूडन्ट हमारे सरपंच की बेटी नाग लक्ष्मी चुनी जाती है नाग लक्ष्मी क्लास लीडर ठैंक यू मास्टर जी ठैंक यू ए बंगार राजू लड़कियों के बीच के वेटे हो तुम बंगार राजू और नाग लक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्य भामा भी शांत नहीं कर पाते थे हम इनके शादी करवाना चाहते हैं ऐसे तो पहले दीन ही तलाक हो जाएगा ये तो प्रैक्टिस चल रही है सत्य भामा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगार राजू ऐट हो गया हार गया ऐरे छुनो मुझे मेरे गले का हार जो आ गए हां सत्य्या तुम और यहां इधनी जल्दी नामल सत्थ हो गया मेरी मौत से दुख़ी हो या मैरे यहां आने से ट्रुमा गलात समझ रही है माते यह कबड़ी खेल रहे हैं स्वर्ग में सभी की दभी इच्छाय पूरी होती है इनकी ये है नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिए तो ये है तुम्हारी इच्छाय पस किया वेटा तू तुम्हें साडियां बहुत पसंद है न वहाँ नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी पड़ती थी तुमको यहाँ सोचने पर ही मिल जाती है बेल्कुल सही बात को गुमाओ मत ये सब कौन है अरे ये तो रमवा उरोशी मेन का है न अरे इनसे मिलो सत्यमा मेरी इकलोती धरम की पत्मी नमस्ते दीदी हमारे स्वर्गलोप में आपका स्वागत है कल तक ये प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब ये बैट कर निहारेंगी सुबा हो या शाम, दिन हो या रात ये बस आपकी सुन्दरता के रांग गाते रहते है दीदी और एक बार देदी कहा तो तेरी जबान खीच लूगी सुनिये जी, यहां इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहे हो मुझे भूल गए ना मौज मस्ती का असली मज़ा तो तुमारे साथ है मेरी क्या होता है मतलब हरी बरी, थोड़ी खिली-खिली मेरे जीवन की हर्याली है मेरी जाने मत नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा तो नहीं रही, बलके गुस्से में टमाटर जैसी लालम-लाल हो रही है अच्छा ऐसा है क्या, गुस्सा फुर्र किये देते हैं अरे गाल तो शर्म से लाल है, गुस्से से नहीं और से देखो, इश्क और मुख्ष छिपाय नहीं चुपते जुबान से ना सही लेकिन नशीली आके सब बयान कर रही है, प्यार चलक रहा है ये हया, ये तबस्वम किसी की भी जान लेने के लिए बहुत है मैं न जाने मन, अरे इस गूलदशी हुसन के आगे तो इंदर लोग की सारी अपसराएं भी पानी बढ़ती है तुम भी न, एक नुमबर के फरे भी हो, मुझे किस तरह से मनाना ही अच्छी तरह से जानते हो आजा अब ये बताओ, नीचे सब के क्या हाल है अपना बेटा रामू उसे एक बेटा हुआ है अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया? सरूर वो भी जोकर ही होगा काश होता, वो तो आप पर ही गया है अब इस अपने रंग दिखना शरू कर दिया है उसने उसकी हरकते देखकर ही यहां पोँची हूँ शेर का फोता शेर ही होगा मेरे मुझों की आन रख ली उसे देखना है मुझे, का है वो? यह भी आपकी दबी इच्छा होगी आपके नक्षे कदम पर चल रहा है अरे तो उसमें बुराई क्या है प्रभू? उसे सुधार ना होगा पर उसे देखना है चलो चलो वो रहा है देखा बिल्कुल मुझ पर गया है करे मेरा कर नहीं है कुछ दिए पहले कि मैं यहाँ पहुची हूँ इतनी जाड़ी बड़ा कैसे हो गया यहाँ का एक मिनिट वहाँ का एक साल है अब मुझे मेरे पोते को देखने दो और बंगा राजू फूलो की सजावट कैसी लगी पहला कॉंट्राक्ट है सही है यार चल सारे फूलो को सोने के भाव में बेचा है इसने आउट अरे क्या हो अरे ममा मुझे देखा क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना मोचा गए अब इतनी सुन्दर हो तो नजर तो लगेगी न दादी से कहकर काला ठीका लगवालो कह दूँगी वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ कैसे? क्यू बंगार राजू? गाउं के सारी लड़कियों को ऐसे फसाते हो अरे इसे फसाना नहीं क्या थे तो फिर? अगर लड़की ना चाहे तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता अहां लड़का पसंद आ गया तो वो पटा लेगी फसाना तो बहुत जूटी सोच है पटाना अलग बात है अब तुम्हें देखो न ओ स्माट चलो एक शर्ट लगाते हैं मैं रसी की चूँगी तुम मटका फोड़ना अगर तुम मटका फोड़ पाए तो पट जाओंगी अगर पटना चाहती हो तो फिर चलो लड़कियों की गेम डेंजरस होती हैं मरवाएंगी पूजा की तैयारी करते हैं चलो आजा आजा रुक क्यों गए नहीं भोड़ सकते में नहीं फोड़ूँगा मटका वो फोड़ेगी बें? हम् देखते हैं आजा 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 आजाएंगा आजा आजा हो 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 हाह हो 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 पूरा किशन कनईया निगला, ज़रूर मेरा नाम रोशन गल। से शादी में जाएं, मार्केट में जाएं, मंदर में जाएं? यहीं फिकर लगी रहती है कि मदुमक्या कहीं शहिद के पास तो नहीं चली गई? चली का १ा हमाट के हाद करने से कोई फसा नहीं छलकर बंगार राजु के मामा से शिकायच करते हैं देखो लाड़ साब लड़किया गुमागर घर आ रहे हैं वावा तुम्हें देखकर सिर्फ अक्र से उंचा हो रहा है ऐसा क्या हुआ गाउं की सारी लड़कियों के माबाब पूरे शहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजेकार कर रहे हैं बस क्या मामा इतनी चोटी बात पर खुश हो गए हैं नहीं मामी बिलकुल नहीं दूर दूर तक शादी का कोई इरादा नहीं और मेरी शादी से किसको खुशी मिलने वाली है बोगियो मामा आप ही बताइए हम सभी को तेके मेरी शादी से सबसे ज़्यादा खुशी होती ज़्यादी नहीं रही तो शादी करने का प्लान कैंसर ऐसा नहीं बोलते हैं बंगा राजू इन सब को छोड़ो चलो आओ खाने का वक्त हो गया है क्या लता हर बार तुम ही खाना खिलाओगी ये मेरा भी बेटा है आज मैं खाना कहिलाओंगी तुम मेरे साले जोड़े मतलब राशन महेंगा हो गया है आज इसे खिलाएंगे पिलाएंगे तब ही तो हमारे इशारों पे नाचेगा इतनी बड़ी प्रॉपटी का इकलाता वारिस जो है जब हमारी पसंद की लड़की से शादी करेगा हां वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा और सारी प्रॉ करें लड़की ढूंडेंगे माना तुमारी आखों का तारह है लेकिन तुमारा यह चाना जो है न गाउं की हर गोपी को गुमा ला उसकी शादी नहीं होई तो जान ले लूंगी ऐसी बात नहीं है मुझ जैसे रोमियो को तुम जैसी जूलियट मिल गई तो उसे भी मिल जा ये, जिन्दाबाद, जिन्दाबाद, नागलक्ष्मी जिन्दाबाद, हमारा सरपंच जैसा हो, नागलक्ष्मी जैसा हो, नागलक्ष्मी जिन्दाबाद, नागलक्ष्मी जिन्दाबाद, नागलक्ष्मी जिन्दाबाद, सही है, फोड़े लेफ, अपसाइड प्रोफाइल, सब्सक्राइब नाग लक्षमी आज ये गाओं पे राज करेंगी कल बिल्ली पे इस गाओं के सर्पंच मेरे दादा जी रह चुके हैं मेरे पिता जी रह चुके हैं और अब सर्पंच मैं हूं इस बार चुनाव होने वाला है जिसमें पस करो क्यों चिल ला रही हो ये क्या तमाशा रहे ये बैठे रहे ये बैठे रहे बैठे सर्पंच को आशिर्वाद इजिए इसका नाम तो गिनीज बूक में है ऐसा क्या और क्या पापा अरे ओ नागलक्ष्मी, यह कहा साटप का, जोर का जटका देगा, यहां क्यों आया है बंगाराजीू, ऐसी होपलेस, ब्रीनलेस, यूजलेस लड़की चिराग लेके डुन्डो के तूबी नहीं मिलेगी, किरू सही कहा न, चिपाप तो पापा, वैसे बंगाराजीू की बात म हितना भी ने बदान पड़को, जल्दी से पंचायकों किस पोड़त हो, यह तोनों सुधरेंगे ने, मैं अभी आता हूं, जाए भूलेनात, ओम नमश्यवा, तो जब पता निये, मैं कितनी बड़ी प्रचार करूँगी, समस्याएं, इंस्टरग्राम पे सुल जाओंगी, अपने अच्छे काम, फेस्बुक पे अप्लोड करूँगे, फिर गाई बेस के गूगल पे चराएगी, इस बार लेड़ी इस रेसरवेशन है, लड़के तरगा, इसे चैलेंज मत कर किसी और लड़की से चुनाव लड़वा देगा, यह च्छा इसे समझाना, क्या बोदी, मेरी बात सो, हर पांच साल में इलेक्शन होते है, इलेक्शन में कई लोग खड़े होते है, कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है, पर उसका क्या फाइदा, नागलक्षमी तो अपनी ही है, चल चल, अगर कभी कोई समस्या आती भी है, तो अंकल हेल्प कर देंगा, सही कहा, म कुटे बिल्ली जैसे जगड़ते रहते हैं दोनों, जान ही दुश्मन एक दुछ से देखे, ये शादी होने से रही, चलो, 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 ऐसा क्यों कह रहे हूं, अरे चलो, इस रिस्चे को भूल जाओ, इसमें वक्त लगेगा, साब, रेत में ये पक्थर मेले, में आजा, इसमें ओडह को अरूँelo, इसमें इस वक्रीचा में इस संथे को ये, सब्सक्राइब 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 पहले मा को मुझसे छीन लिया फिर दादी का नंबर लगा लिया पापा को दूर यो इसे भेज दिया अब मैं किसी और को दूर करना नहीं चाहता है इस लाइफ में इसके सामने सर जुकाने का दूर दूर तक कोई चांस नहीं समझ गया? ये सदाशिव शंभू शंकरा अप है दोना ये तेरा शंकरा नित्य कर रहा नंदी खोके धुन में तेरी दास ये तेरा शंकरा वा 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 स्वामी जी क्या फाडू वोइस है आपकी? रिकॉर्ड करके इंटरनेट पे डाल दोगे ना? पता है एक दिन में वाइरल हो जाएगी क्या कहता है? सही कह रहूं नो? ए? खाग हो गया? ये रमेश अंकल इतने उदास क्यों लग रहे? आजा क्या अंकल? सब ठीक है न? हाँ सब ठीक है कुछ नहीं होगा आज उनका बहुत अप्मान होए बाबू मेरे कारण मेरे दो एकड़ समीन है जिसे गिर्वी रखकर मैंने उधार लिया जिसे चुकार नहीं पाये तो समीन हडप ली रमेश जी मेरी ओर से सुलाह करवाने गये तो उनका भी अप्मान किया उस गुड़े ने कहा कि समीन चाहिए तो भीश दो मैं दिखाता हूँ मुझे माफ कर भाई इनकी ट्रू कॉपी है तो वहाँ प्रॉबलम मैं सुलजाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले जाएगा नया ट्रेक्टर लिया है ना पूजा कंटिन्यू कर उनके लिए मैं काफी हम यही रुकिया अंतर है यही पहां जा रहा है तु जल्दी खेलता भी नहीं है तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पास ही आएगा ना फिर से बत्ते बाट एए इधर शान बत्ते नहीं दिखानेगा इस खेल का बादशाओ मैं है यह सब क्या चल रहा है पता नहीं भाई यह खेलने के जीद कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खेलने के वास्ते इतना मारा मारी हाँ तो यह चक्कर है ओफर याद आया? हाँ या तो उसकी बेटी दिर आके तुझसे बात करे या कोई मर्द आके तुझे समख सिखा यही ओफर था ना? हाँ तो ले मैं आ गया ठोड़ दो साले को हाँ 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 यास निगल लुगा वना हमें फटके पड़ेगे चलो हाँ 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 यह साला तो माहिर फिलाड निकला भाही लोग सॉरी बोल क्या रहे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय भाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो अपनी अथक महनत और निरंतर प्रयासों से हमारी नाग लक्ष्मी आज सरपंच बन गई है देरिंग डेशिंग डैनेमिक सरपंच बन गई बंगराजू यह कुछ जादा नहीं हो गया ज्यादा नहीं महाज्यादा ऐसे खिलाएं इस यूग की महाननेता हमारी नागलक्षमी जी, आप सेज पर आई और दोशब्द कहीं है तालिया, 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 नागलक्षमी जी, आपने स्वागत है ए तू यहां क्या कर रहा है, प्रंट सीब कर बैठ कर तालिया मजा के तमाशा दिख रहा है हेड मास्टर ने बुलाया, इस यहां पड़ा पस, और दो गया, गवार कहीं कह तालिया मत बजाईए, अब मैं एक सरपंच बन गई हूँ, बहुत बड़ी हस्ते बन चुकी हूँ पर मुझे बिल्कुल घमर नहीं है, यह ड्रेस देख रहे हो फुरपाथ सा खरीदा ना, मैं सब से पहले एक स्टूडेंट हूँ अच्छा, आपकी सरपंच तो हूँ ही पर स्टूडेंट भी हूँ, यह याद दिलाती रहोंगी, इस ट्रेस से वाँ, यह ही मेरी सिंप्लिसिटी हो, यह सिंप्लिसिटी विंप्लिसिटी कुछ नहीं, पब्लिसिटी है, सही पकड़े हो, हेड्मास्टर जी, अब आपकी बार, मतलब यह भी पकाएगा, लक्षमी, ओ, लक्षमी, ओ, आप लक्षमी नहीं, महालक्षमी है, हमारी सरपंच, इ प्लम्चेगरी को जदा नहीं हो रही है। यह मैंने नहीं उसने लिखा। इसके लिए उसने मुझे दूद मक्षन काजू किसमिस पिस्थे के पेकेट दिये है। इस गाओं का उभरता सितारा है, हमारी प्यारी नाग लक्समिन। मेरी मासूम बेटी पदमा दो मिनें से लापता है, कोई ढून के लाओ उसे। अरे यहीं कहीं होगी, शान्त रहिए। अरे यह बंगार राजो भी सीट पे लई है। मैं तो बर्बाद हो गया। अकडबचड, बंबइबो, असी नम्गे, फूरे सो और यह चोर निकलके बगा, चोर निकलके बगा, चोर ऐक सरपंच का बहुक्त हैuttağごां कीहर बेटी के रक्शा करना, आये मेरे साथ। आइक सरपनच का फर्स है, अब बस आपी पर भरोसा है। और ये, चोड निखलके बगँभँ, बगँभद फगड़ा वो आवारा हो गया, लॉफर हो गया है, कमीना हो गया है, मवाली हो गया है इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है, उसे भिकारने पले उसकी तादी है, ए कैमेरा गा जो भी हो, बहुत बड़ी गल्ती किया उसने, उसकी दादी ने संसकारी नहीं दी उसे क्या करा है ये, आज उस बंगाराजु के बच्चे को अच्छा कपते का रहाएगा जिंदेगे बहुत हियाद रखेगा, उसे भी कोई सरपंच मिली थी बंगाराजु क्या हुआ अमेरी सत्तु, नहीं रह पाती ना में विल्ड़ी देखो आम मसा आएगा, बहुत बार के जुकाओं वे ये खेल वालो चिस्त नरू, ना मानोड़ दोर की पोते, परूव पोतिन निबंगारो तो रखड़े जल्दी अंदर जाओ, जाओ, ठीक है जल्दी अंदर जाओ, जाओ, ठीक है बच्क है वो पकड़ा नहीं जाएगा, ये तुम कैसे जानते थे अरे कईयों को मैंने भी तो चुपाया है बेशरम मतलब चुपाते देखा है बस एक इकका मिल जाए बंगार आजू बस एक रानी मिल जाए बूल जा ए सुनाई नहीं देता क्या है सुबाराओ की बेटी तुम्हारे साथ आई थी ना कहा है वो कहा है वो मुझे नहीं पता ए आउकात में रहे तू वरना तुझे सरपंच का पावर दिखाना पड़ेगा या तो उसे ढून निकाल या अपने मूह का शटर बंद रख यह फेस्बूक और ट्वीटर वाले चोच लेना मेरे सामने मत आजमा चल निकाल सरपंच की इंसल्ट वो भी मूप है कितना बेशरम है इंसल्ट की हाहां की तुझे तो सबक सिखाना ही पड़ेगा चल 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 आपना काम कर चल अभी ढूड़ने कालती हूं अच्छा काम पर कहां चुपाया है उससे मेरा पैक कुछ कहा देखना किसी जाड़बे तो नहीं लटके ना चल पाग हुम चलो आग में थोड़ा आग ही डालता है हे नागलक्ष्मी मिल गई क्या वो अरे यह हमारी सर्पंच मैडम है जरा नागलक्ष्मी देवी है महान है शक्तिमान नागलक्ष्मी जिन्दाबाद ए बंगाराजू आज कई ये दिन तो अच्छी तरह याद रखना इन सब के सामने सर्पंच आज ये शबत लेती है शबत होगी उसकी शादी करना दो अमेशा के लिए इस परिशानी से चुटकारा मिल जाएगा लेकिन तुमारे पोते को अच्छी लड़की देगा कौण कुछ कहा आपने लगता है सपने में मारी बात सुन रहा है क्या हुआ रमेश मैंने सब सुन लिया है मैं सपने में हूँ कौफी टी कुछ लेंगी क्या क्या बात है कंजूस ने कौफी टी के लिए पूछा जिन्दा थे तो एकला स्पानी तक नहीं पिलाया अच्छा सुनो रमीश अपनी बेटी की शादी मेरे पोते से करवा दो ना अरे आपके लिए तो मेरी जान भी हाजिर है पर क्या है आंटी अहां बोलो अपने दादा की टू जेरोक्स निकला है वो अबे चबडगंजू मुझे इस मामले में क्यों खजी ट्राएं पास ही बैठे थे प्लीज बुरा मत मानना तेरी तो इनकी बाद भी ध्यान मत दे अच्छा रमीश सुनना अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे आपको पता नहीं बचपन से आज तक दोनों लड़ते आए हैं एक छट के नीचे रहे तो कुम्फू, कराटे, जुडो, बॉक्सिंग हर दिन होगा फिर भी बेटी ने अपनी राय बदली तो मुझे कोई आपती नहीं किसी दिन उसका मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा कल सुबह जल्दी उठना है, अब मुझे सोने दो आराम से सोजा रवेश, नेन में क्या बड़बड़ा रहे हो? सत्याँटी मेरे सपने में आई सत्या सपने में आई थी? क्या वोली? बंगा राजू और नाग लक्षमी की शादी करा दो चुप रे, आया बड़ा शादी की बात करने वाला पानी पी और सोजा इसकी बेटी हाँ कहेगी तो ये शादी करवा देगा अभी के अभी धर्ती पर जाओ, इसकी बेटी को राजी करो शादी करा के ओपर आजाओ प्रित्वी लोग स्वर के अगल वगल में ही तो है सुबे जाकर दुबेट तक लोटा हूँगा अगर तुम नहीं गए ना, तो मैं अपनी जान दे दूँगी बरने की धंकी, कितनी बार मरेगी मजाब कर रहा था मेरी हरे भरी इंदरदेव मेरे चाचा तो है नहीं पूनम की रात का अजार करो उसी दिन अपॉइट्मेंट मिलेगा चलो, मैं हूँ ना, आजाए यम्राद जी को मेरा प्रणा इस वक्त यहां आने का कष्ट क्यो उठाया? शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा पृत्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है कोई अप्शगुन ना हो इसलिए बंगा राजु की आत्मा को फिर से मृत्यू लोग भेजना होगा एक देविक कारी के लिए हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा आत्मा को मृत्यू लोग भेजेंगे किस की आग्या से? शिव की आग्या से ओम नमस्षिवाय फिर तो भेजना ही होगा बंगा राजू, इंद्रो और यम्राज यहीं आ रहे है स्वामी, इन्हीं एक बार पृत्वी लोग पर जाने दीजिये ना हाँ, मैंने इसे समझाया था ये कोई लुनावला खंडाला नीए के सेटर्डे संडे घूंकर आजाओ कोई विशेश कार है? हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है जाने दीजे ना प्रभू ये हो ही नहीं शकता इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आ रहे तुम्हारी हर चाला के समस्ता हो, बंगार आजू अपनी पत्नी की बात सुनो पत्नी की हर बात मानना तुम्हारा कर्तव है क्यों भावना की दो में बह रहे हो, प्रभू? बंगार राजू निलने हो चुका है, नीचे जाओ, विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है दन्यवाद प्रभू, चलो हद हो गई, मर के भी चैन निलना अच्छा हुआ, जो वो मान गए, अब शादी कराकर ही उपर आना आने की बात मतलब, क्या मतलब, और नहीं तो क्या, मुझे नहीं मालू मैं कब तक लोटूँगा रेलगाड़ी, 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 अरे बहुत हो गई, रेलगाड़ी, इतले खाना खालो, और भी खालो तुम्हारे इन जब में कोईला खतम हो रहे हैं कि अच्छे यह आपकी पुड़ी हाना नंटा हो रहा है अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो आज का भेर में टिकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू जब से तुम्हारी दादी गुजरी है दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देखबाल कर रहे हैं हिसाब लिखते लिखते आँखों में चाले पड़ गए पर क्या करें करना पड़ेगा हमारा फॉर्च जो है हम मैं यह हिसाब देखकर क्या करूंगा आप लोग की संबालो ना अरे रे ऐसा घसाब मत करो चाहे कया मत क्यूना आ जाए पर तुम्हें हिसाब देते ही रहेंगे दादी ने कसम जो दिलवाई थी किसे आपको इसको कब दिलवाई ती चुपरे बोला कड़ इसाब तो दे रहे दो लाख रुपए यह एक लाख कीड़े मारने की दवाई के लिए यहां कीड़े ज्यादा ही बड़े हैं इतने हैं अब आप बताओ जिंगे का ताला पचास एकर में फैला है सोचा हर जिंगे से सौ जिंगे पैदा होंगे पर ऐसा नहीं हुआ फिर उने वाइगर बनता है किलो का पांच रुपए और क्या पीछले साथ तो इससे भी आधे रेट में बेचा था अब तेरी प्रेक्टिंग करते हैं तो दूसरा फिश फाम पचास एकड़ में कुछ मचली यहां पचास रुपए कुछ तीस रुपए और कुछ बीस रुपए क्या बीस के कपड़े उतार के मारना चाहिए इनको तो फिश की कमाई हुई दो लाख रुपए और ये खर्चा क्या ये आम हम खा सकते हैं लॉस करो होगी क्या बंगा राजु के परमिशन के बिना नहीं ले सकते चलो लाओ दो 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 और घर के अंदर जाके खेलो चलो भागो आ बी अनो आम धोके खा लेना ने चुड़ो मैं धोके भिजवा देता है चलेगा बाप्रे अकाउंट सम्हालना कोई बच्चों का खेलने ये बहुत मैंनत लेती है बहुत आश्च कर ली हाँ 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 अपनी मुंडी जरा इधर घुमा इसके टून को क्या हुआ नंदी बेल सांड बन गया इधर आओ ब्रम्मो दाल में कुछ काला है आओ जरा हिसाब करना बागी है इसको अचानक क्या हो गया पचास एकर में कितने नारियल बोले तुमने एक लाग कितना जूट बोलोगे वे एक एकड में हजार नारियल होते हैं हमारे पास सौ एकड है तो हुए एक लाग एक नारियल का दस रुपया तो कहां है दस लाग रुपय बताओ चलो लाओ रोकड़ा चूप क्यों खड़ा है जवाब दे ना सौ एकड गन्ने की खेती एक एकड से मिले चालीस टन टन का रेट दस रुपया उसके हुए चालीस लाग है ना वो कहां फुर हो गया है लंबे-लंबे कीड़े मारने में अगले सवाल का जवाब तुम्हें ही देना है फिश फार्मिंग पर तु ग्यान जाड़ रहा था ना बड़ी मचली का कितना है वो बड़ी मचली पचास और छोटी मचली फ्री में देता है क्या है और यहां पर एक आम खाने के लिए तुम मेरी परमिशन का नाटक कर रहे हैं हमने आपका नमक जो खाया है ऐसे घोटाले फिर कभी नहीं होने चाहिए अगर कुछ चाहिए ना तो मुझसे बोलो मैं दूंगा पैसा कितना भी बड़ा क्यों ना हो रिस्टे नातों से बड़ा नहीं होता जाओ कहां जा रहे हो यह आम चाहिए मेरी बुलिट कहा पर है पीछे बच्चा दू बच्चा दू अदाबा पच्चा दू उनसे की बिला अब जाना मैं क्या हूँ इस गाओं को प्रगति की रहा पर ले जाने वाली हमारी युवा नेता सरपंच नाग लक्षमी आज किसानों की समस्यां सुथाएंगी मैंने किसानों वाल अड्रेस पहना है ताकि मैं भी आप में से ही एक लग सको आज से पहले किसे निकम में सरपंच ने विकास का कोई काम ही नहीं किया लगाम दे लगाम दे तुझसे पहले मैं सरपंच था, उससे पहले मेरे पापा, उससे पहले मेरे पापा के पापा तेरी पब्लिसिटी हमें ले डूबेगी, तू अपनी बात कर उन्होंने विकास किया है, मैं और विकास करूँगी हाँ, चलने दे कितनी पढ़ाई की मैंने ताकि अनपड़ गवारों का भला कर सकते। वाश, अबाश, एक दिन पार्लामेंट में जाओगी तुम, शायद प्राइम मिनिस्टर बन जाओ, ये देख क्या रहे हो, तालिया बजाओ हमारी बीच आज, एग्रिकल्चर ओफिसर, बेटिनरी डॉक्टर हैं, जो आपकी समस्याय सुलजाएंगे क्या बताओ, सारी फसलों को कीड़े लग गए, कितने भी दवाई जड़कों कमबक्त मरता ही नहीं, अब क्या करूँ एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे, तो कैसा लगेगा, बैट जाईए, मैं हो ना, देखें, फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है, कीड़े फसल क्यों खाते हैं, पेट भरने के लिए, कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता, तो फोकट के दुखने नहीं रोने पड़ते हैं, क्या करना होगा, अगले चार साल तक खेती बंद कर दो, मतलब खेती गई, वा, कितनी समझदार है, अकाल से आधे कीड़े भूके मर जाएंगे, बचे होई किसी और के खेत में मुँ मारेंगे, चार साल बात मज़े से खेती कर लेना, सिंपल, हाउस अप्लान कीड़ों का तो पता नहीं, पर हम किसान भूक सा मर जाएंगे, क्या प्लान है नाका लक्षमी, आँखे खोल दी सबकी, ये सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे, ये ताली बजाओ टॉक्तर गरू, मीन इनको, नेनो नन कदा, कुच आँखे अवनी फैमिली इश्यूस अड़ी, बार्य बट्ल मध्य गोड़ोल सहाँ, इसे सरपंच क्या हमसे दुष्मनी निकालने के लिए बनाएंगे, ये सब निकलो रहें, क्या फालतू रहेंगे एप्स आखे लिए, य इसके चक्रवा बर्बाद हो रहेंगे अब लोग, रुको, सब उठकी क्यों जा रहे है पापा, भाशिन दिना तो बाकी है, अरे, मैंने कुछ गलत सला दे दी क्या गाओंवालों को, गलत तूने नहीं, गलत तो मैंने किया है, चलो सब सरपंच आफिस पहुंचो, बहुत क समझ नहीं पाया, मुझे माफ कर देना, प्लीज, क्या बोला, इस देश का तुम उजवल भविश्य हो, कसम से, उस जमाने में और इस जमाने में तुम, है ना, यगीन हो रहा है न, हो रहा है, हो रहा है, ना, गलक्षमी, तुम इस गाओं की सरपंच नहीं हो, बल्कि इस र जाए ना, जाए नार बच्वी, जाए नार बच्वी, इसके बाद सच निकलेगी न, देश और राजी का सरपंच, वो उल्लू बना रहा है, जरूर उसका कुछ प्लान है, तुझे क्या बता, प्रेसिडेंट आफ इंदिया होता है देश का सरपंच, कुछ जादा है नहीं ह मेरी पतनी की रिष्टिदार, सरपंच भी है, जोडी जम रहे की तुमारी, तुमारी इस सच में, अच्छी लग्या, जोडी ज़ह लगी जवाता है, क्कुछ वुभी जवाता हूं, कहा है यह विद्म के राचान, तम यह भाट बता के बाद यह न, हूल रात का आए तो भा आप से मिले कितना अरसा हो गया है थीक है लेकिन सामरे से अरसा हो गया आपकी तरफे तो ठीक है ना अवेशा की तरफ फिट और क्या चाहिए मैं भी ठीक हूँ कुछ और बात करो ना पापा एक्चुली पेशेंस वेट कर रहे हैं बेटा मुझे जाना होगा ओहो सॉरी सॉरी लेकिन टाइम पर खाना खाले ना पापा ठीक है ना क्या है कि अब सीता भी नहीं है ना खयाल रखन ठीक है आज तक मैं यह सब कहता रहा हूं तुम से और आज तुम यह कह रहा है बस कहने का मन किया पापा हाव स्वीट हम ओके बिटा बाई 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 आप सब काउम वाले अपनी जमीन खाली करके इनके हवाले कर दीजे और क्यों करें पिछली कई पुष्टों से यह जमीन हमारी है अब यह किसी और को क्यों दे और कोई चारा नहीं है इनके पास डॉक्यूमेंट्स है तो मुझे मदद करने हैं नहीं पड़ेगी इनके मदद करना मेरा फर्ज है ओ मैडम की पंचाया चल रही है जमीन असली मालिक को ही मिले यही सरपेंच का काम है मैं आपको दूसरी प्रोपेटी दिलवा दूँगी यह भी तो सरपेंच की ड्यूटी है लेकिन इससे तो हम सड़क पे आ जाएंगे को हक मिलेगा रोट पे फैके गाए इने उसके बाप की प्रोपटी एस साले अभी दिखाता हूं अरे इतनी क्या जल्दी है मेरी एंट्री बागी है ओट ओटो क्यों रहे मैडम है किसी और की जमीन किसी और को कल तो दारिफों के पूल बांद रहा था आज अचानक काटे क्यों बो रहा है है ना गिर गिट कहीं का मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दिया है इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड की जमीन हमारी है और इसमें से 50 एकड हमने इनको ते यह बास सरपंटी को समझाईए बख्वास बहुत हो गई कोई प्रूफ है वो भी दिखाऊंगा सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ प्रम्मों से मिलो लॉकर के तीसरे खाने में जमीन के कागस है लेख आओ शाकल क्या देख रहे हो लेख आओ जा रहा हूँ थोड़ा सबर रखो आता ही होगा तुमारा सुबूत यह देखो आ गए असली कागसा अब हो जाएगा दूद का दूद और पानी का पानी चोर को याद आएगी नानी लाइए अंकल वेरी गुड पड़ी लिखी तो होई तुम खुद पढ़ सकती हो फिर भी समझ में नाए तो आ वकील से पढ़वा लो बंगा राजुना हमें बचा लिया वरना यह तो हमें बेघर कर देती हां किसे सर्पंद पना ऐसे पागल कहीं की मुझे पागल बुला आइविल के लिओ और कात मेरे है है सब रुक जाओ उल्टा चोर कोतवाल को डाटे खुद की गलती क्यों नहीं मानती किसी की शकल देखके उसके कपड़े देखके गलत का साथ दोगी तो पबलिक तुम्हें रोट पर ले आएगी बंगा राजु यह क्या कर रहे हो गरीबों के साथ कभी खिलवार मत करना यह क्या पागलपन है यह पोस्ट का रोब होकट का भाशन काम नहीं आते सुनो तो जाओ यहांसे घर जाओ आंख और दिमाग खोल कर फैसले करो बंगा राजु बंगा राजु ओए तुम भी यहां आ गई अकल नहीं है क्या क्या कर रहे थे रो रही है सब के सामने बेज़ती कर दियो उसकी जानकर नहीं किया बस बात करते करते थोड़ा घुसा आ गया मुझे तुम्हारी गलती की वज़े से रिष्टा बनने से पहले ही तूट जाएगा कैसे मना होगे उसे आप देखो रुक जाओ नागलक्षमी ज़रा सुनो तो यह पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्षमी इनकी कोई गलती नहीं है बलकि यहाँ पर गलती मेरी है मैंने अपने कागस घर पर रखे थे इनके इस छूटे से नाटक से हम दोनू की गलतियां सामने आ गई न्याय दिलाने का ये तरीका हमारी सरपंच ही सोच सकती है यह प्लान कब बनाया सच मेर हम मेरा ही प्लान था इतनी खरे खोटी मैंने सुनाई लेकिन इन्होंने मुझे एक शब तक नहीं का साक्षा देवी है ये सोने का दिल है तुम्हारा नागलक्षमी सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो ताकि इनको वो महसूस हो जो मुझे हुआ आग लगाने वाली है तो आओ नागलक्षमी चलिए सब आगे आजाईए सबागे रखने हैं अब हम सब मिलकर नागलक्षमी जी का जय जय कार करेंगे जाए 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 घर जाए फीपर्स मिल गए ना जाए अब अब देखना तेरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं बात करने में थोड़ा अकडू सा है पर दिल का बहुत अच्छा है लाइक हिं लाइक हिं मचली जाल में पस रही है मेडम मेडम सरपंच मेडम इतनी आता निसे इस पर बढ़ोसा मत करना आपकी उमरी क्या है आप सरपंच है कोई छोटी मोटी हैसी नहीं आप इती पड़ी लिखी है बहाग्यानी है आप यहां के राजा जैसी है और वो मामूली प्रजा है मुझे सब पता है एक नंबर का आवारा है सबसे बड़ा छे छोड़ा है पर मैं उसे पसंद करती हूं अरे हां तुम यहां नीचे कैसे आ गई ऐसे आई रभू बात क्या है रभू जरा वहां देखिए उन दोनों को मिलानी की बजाय उन्हें दूर कर रहे हैं उन्हें इसी दारम संकट में डाल दिया मैं तो क्या इंद्र देव भी डड़ते हैं तुम से तुम तो वागे कमालो मेरी हरी बरी पेटी महामलित तुन जाय मंतर का जाब करवा लो तल तुमारे पिता की साथी वर्ष गांठ है जल्दी कैसी और दिन करवा लेंगे समझ क्यों ने रहे यह आपके लिए अवर्षक है ठीक है पंडीची कल ही कर लेंगे पूजा मैं सारी तयारिया कर लूँगी सही कहाना दादी अरे काफी दुना से मुझे आपसे बात करनी थी बीटिया नाग लक्षमी के लिए मैंने कवर ढूंडा है रहने दीजे पंडीची लड़का मैंने पहले ही देख लिया है बस सही वक्त का इंतजार है कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है नमस्तर रमेश को स देखा उसका चेहरा पूनम के चांड जैसा खिल रहा है उसका सरल मन गुलाब की तरह महकता है सुन्दरता और सादगी का अनोखा संगम है ये निड़की बिलकुल तुमारी इच्छा विये अहां सही कहां ये हमारा सपना है और जरूर पूरा होगा शादी के बाद तो हमार मेरे पूत्ते के भाग खुल जाएंगे जाओ पुझा खत्मोने से पहले उससे यहां ले आओ हाथो लेकर आता हूं ना वेटो बिटा एट्स या टेल्स चल जल जल्दी बताव टेल्स हार गया हालो बंगा राचो अपदमा मुझे तुमसे बात करनी थी मिल सकते हो कहां हो तुम हमारी नारियल के बगीचे में अचा ठीक अभी आता बंगार राजो हाई बोलो क्या बात करनी थी है शर्मा क्यों रहे है दरसल लो या हुआ बोलो ना हुआ यार हुआ हुआ पॉआ हुआ हुआ है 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 लड़ने आयो या डांडिया खेलने आयो है घो नानड इन डिवाद़love थे । कुट शर्ड र्ट सुट lamps पाल झाल झाल थार आप से लुफ शुफ और भाँ है कि अ मैं अ लुफ गाले लाराव टुर रती है आब अ पाले लुफ वारा आ युफ जब भाइब लुफ और यू आप लुफ अा युफ फवेर लुफ अञादी लुफ झाल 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 Xニë Xige पूजा के बीच विग्न आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ पूजा में डाल दिया दिमाग नहीं है यह पनौती है पापा ऐसा कुछ नहीं है यह लेके जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूंगी समझता क्या खुद को ए चल भाग शार मानी चाहिए तुझे भाग दरसल बात यह है कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजुने उससे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बेटा वो क्या है नागलक्षमिय को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया वरना आज उस मंडप में तेरा सर काट देता दीस लोग मिलकर एक आगमी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यग्जे के पास पूरे गाउं के सामने तमाशा बना दिया अज़ अगर में वह नहीं होता तो सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यूं जरूरी है पता है ना अरे पता ना मंदिर में छुपे ख़जाने के लिए गारेक्ट ताइम पास के लिए उस बंगार राजु को मारने के लिए नहीं कहा है तुम लोगों को यह खेल लगता है क्या उस माइनिंग ओफिसर को क्यों मरवाया था इसी वक्त तार्केलोजिकल डिपार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा अन्बिलीवेबल सर उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा ये कोई मामूली पथर नहीं है ये अद्भुच्यमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदिर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ती काम कर रही है उन मणियों को हासल करने के लिए उस खास रक्षा कवच को हाटाना पड़ेगा वर ना तुम लोग खून की उल्टिया करके वही पर मड़ जाओगे अब तू ही बता खाजाना पाने के लिए हमें क्या करना होगा बंगार राजू को मारना होगा उस बंगार राजू का वजूद मिता दो बंगार राजू को मरना ही होगा इस सब में तुमारे पोते की कोई गलती नहीं है इस दुश्मनी की शुरुवात मुझसे हुई थी वजा तो तुम जानती ही हूँ तुम अपने आपको दोश्मत दो सब किसमत की बात है तुम्हें इस दरसे दुखी देखती हूँ तुम उससे बरदाश नहीं होता उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा अति शिग्र उनकी आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी पोर्ण रूप से उनका अस्थित्व समाप्त हो जाएगा लेकिन उन्हें परम्मोक्ष मिलने से पहले अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना होगा सुख और दुख दोनों भोगना होगा अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इन्हें बस देखते जाओ शोब शेह, क्या फालतू दोस्त है तुम लोग एक गेम नहीं जीच सकते कितने दिनों से हमने पार्टी नहीं की थी आज जब पार्टी किये तो जम कर पीते हैं फुल नाइट क्या है सच है नागलश्मिन इसको कान के निच्चे बजाये था सोलाने सच है तुम लोग ये गेम से सन्याज ले लो तेरी चाल अरे मेरे लिवर रखो देखा तुने नागलश्मिन इसा जटका दिया है कि दिन में गड़गड़गड़ पीरा है चार्षो वीज का जटका बोल अरे रू क्या कर रहा इतना दिल पे निलेते चे किक मिलती है यार अब बोल किसकी बारी है वो पचारा तो परेशानी में पी रा है उसे रोखना चाहिए था ना कंल में पी रहा है पचारा पाता सफ क्या बोल रहे हैं नागल लक्षमी ने तू में सब को सामने ततप्ड मारा है अच्छा राया की ल मोगना बंपता repair कंभाड यसब बहला याए इस्व category एक बाद तो बड़ा है और यह इसके बेवकूफ दोस्त उसे रोकने की बजाए बढ़ावा दे रहे हैं कि इतने सीरियस की हो गए मैं तो छोटा सा मजा कर रहा था चलो आजा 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 मैंने गोदभार एकी लिष्ट बना भी है बोलता जा अलदी चार किलो दो किलो कर तीन किलो केसर आजा कर दे शास्ति इसकी आग्या नहीं देता शास्त रहा तुम्हारा राशनाल है ऐसा नही बुद्धू हो रही है और आप यहां पर मेंड़ की तरह कूदे जा रहे हैं शरम नहीं आती आपके जगा मैं होता तो खून खूँदे बुराई किसने के बताना मुझसे तो बोला नहीं जाएगा बता उसने का आप दिमाग सा खाली हो खाली दिमाग बोला और क्या बोला बोला है आप गोला नहीं राजा है लेकिन उस नक्चड़ी लड़की को तो मूत उटर जवब देना है ना तोड़ देना उसका एक आइडिया दूं क्या अभी गोद भराई की रस्म होने वाली है उसकी पूरी फैमिली को एक हफ्ते के लिए अपने घर बुला लाओं अरे उस सरपंच की बच्ची को भी बुलाना है ना उसकी ऐसी खातिरदारी करो कि उसकी साथ पुछते तक याद र मेरी यह सरपंच बनी तो मैंने बढ़ाई धी थी ना अज पूरा गाउं मेरे नाम की जा रहा है जब से मैं सरपंच बनी हो तब से बहुत बीजी रही हूं काहे की बीजी हो कुछ भी इन जोकर्स की मंडली के साथ गूमने का टाइम मिल जाता है लेकिन मुझसे मिलने के टा माते क्यों कर रहे हो दो दिन पहले ही आ जाएंगे आम लोग चाहो तो नागलक्षमी पहले आ जाएगी अब तो खुश हो ममी मैंने जाओंगी क्या वह बंगा राजु बहुत बड़ी आफट है उस दिन पूजा में विगन डादा उसके शकल तक देखना नहीं चाहती हूं बस इतनी छोटी सी बात उस दिन आपने हम सब को बताया था उन गुंडों से उसका कोई नाता नहीं सच्चा ही नागलक्षमी को समझाईए दरसल बंगा राजु ने उन गुंडों से मेरी वज़े से ही दुश्मनी बोल ली थी बेटा पूजा वाले दिन मंदिर में वो उस तुमने तो कमाल ही कर दिया सरपन्च जी का स्वागत है इसके क्या ज़र रही तुम जो पधारी हो सरपन्च औरों के लिए हूँ परिवार के लिए नहीं देख रही हो नेताओं से दो कदम आगी है देख रही है वेल्कम वेल्कम उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था आज ये घर पर आगी ये लड़की नहीं आफ़वत है ये सला उस दिन थपड को याद करके शराप पिये जा रहा था और आज तारीफों के पूल बांद रहा है अगर नागलक्ष में गुरू है तो हमारा भाई गुरू आगे क्या होगा सॉरी हाँ दर असल थांक्स कहना था थांक्स किस लिए उस दिन पापा की हेल्प की थी ना उसके लिए थांक्यू समझा नहीं कुछ याद है ना उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी इसलिए आज बिल्ली बन के आई दागलक्ष्मी अंदर आओ बंगाराज में अदर जाओ ना इतना प्यार यह पटटे गी नहीं ना पट्ने नहीं दूंगा चल हाँ आज है इस आज है कि इस ट्राइच्टे के हो गया शॉक लगा क्या शॉक तो उसे लगए अच्छा हुआ, दूनों थड़ा करीब आने लगे हैं आखेर पोता किसका है? अगर कोई धांकी बात है तो जल्दी बखो सरपेंच का टाइम बेस्ट मत करो अच्छा है, हमारा बेजू बावरा हो गया है क्या अदा है इसके नाग लक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी हाई बंगा राजू हाई तुम भी इतनी अच्छी देख सकती हो सच में थायं सके आज फ्री हो क्या तुम इनके बास क्या काम है ये तो फ्री है तेरी तुम ने ने मुझे बहुत काम है मैं चलता हूँ बाई एः क्या सब फोन में लगे पड़े हो इधर आओ क्या बाद है दीदी मेरे साथ गेम खेला चाओगे कौन सी गेम दीदी लुका छुपे चोर पुलिस लुका छुपे और चोर पुलिस मतलब मैं पकड़ूं वो छुपे वो पकड़े मैं चुपूं और फिर एः नाग लक्ष्मी लुका छुपे और चुपे और चोर पुलिस वाला गेम मेरा फिवरिट है तुम्हें गेम खेलनी है या इन पर लाइन मारनी है यह तीन आउट होगे और तुम भी आउट होगे यह सबको आउट कर देगा वाला लाल गोपन हाथ में हाथ दाल दिया हम दो ही बचे हैं सब यहाँ आजाओ जल्दी आजाओ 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 क्या हो अरे तुमने कैसे किया था ऐसे और मैंने तो डाइन किस पर आया अरे बंगा राचु डाइन इस पर आया तुम्हें इस पर कर रहे हो गलती से मिस्टेक हो गई न आजाओ आजाओ बच्चा फुल फोकस है तुम उदर फोकस करो लाता हो तुम कांटिनू करो अकडबकड बंबेबो असी नब्बे पूरे सो राशन जाओ राशन छुप जाओ यह पूरा मैदान क्लियर कर रहा है फिर अपनी फिल्डिंग लगाएगा अकडबकड बंबेबो असी नब्बे पूरे सो बंगार राजू चुप रहा है बंगार राजू चुप रहा है वान तू ढू ए पूर फिर सो है यह अच थो हमे फिल्म तेकने कु मिलेगी हांआए हुआ दो बंगलक्षमी वानी इस तरह यहा जा उप जाओ मेरे पास यह पर आ जाओ मुझे तरह थो 98 99 100 to have a guy come देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाओ देखो ना अरे यही पर देखना हाई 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 आ रहा है क्या यहीं आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें हाँ वो बाहर ही है तुम्हाद्र हो तुमने कहा बाहर है मोटू बढ़ा तेज है उस सरफ चिपती हो जाओ मोटू की तुम्हाद्र क्या कर रहे हो रिंग को कुछ देख रहा है वहाँ जाके देखो जगा कहा है दोनों के लिए काफी जगाये आजा छुप जाएंगे नहीं ढूड़ताएंगा कहीं नहीं तुम्हाद्मकाचा है मामा पंगा राजू यहल्ला वैया अक्कर अम्मा रम्मा अंतस एपो पुट्ट्टू गांगुलाम दूरमलों चेही पेड़ते रियाक्स्नादेगे उन्टदी वत्चाम जुट्टू रम्मांटे रावे यहल्ला वैया वह अंतस एपो तिरीगे अंतमेन नड़मु जूपँची रा रा अंतूटे यह मालो चेंचा को वहल्ली पिस्ट जानी से बले दरवासे की कुंडी लागा थे यह यह तुने ना कमरे में ले जाके दरवासे की कुंडी बंद कर देगा उसके बद क्या करेगा तुम तो जानती हो अंदर से दरवासा बंद करती है नियत में खूट है इसकी कोशिश तो करके देखे नाग लक्षमी क्या है पता चलेगा मियाँ क्या करे हो पहले कमर में हाथ डालेगा फिर चिम्टी काटेगा पिर नाग लक्षमी का गुस्सा ज्वाला मुखी की तरह फटेगा उसके बाद ये प्यारी बाते ये गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे वच्चे सब खतम हो जाएगा सपने किये कराए पर पानी कर जाएगा दबोच ले दबोच ले आने दो उसे शुक्र ये सबग हुमर भर याद रखेगा नाग लक्षमी इस करके अतिथी हो तो और पता है नातिथी देवो भवा मेरी महमान ये गेम हार जाए उससे पहले मैं खुद ये गेम हार जाओंगा खुद को ही मैं आउट करतूँगा ठीक है ना अब मैं बाहर जा रहा हूँ हम बंगा रजू आउट बंगा रजू आउट बंगा रजू आउट बंगा रजू आउट अच्छा लड़का है आज तक इसके बारे में इतना गलत क्यों सोचा बच्चों के साथ खेलता है भोला और मासू इस पर तो प्यार आ रहा है मुझे जोला मकी तो दूर कॉंबी नी भूट मेरे किये कराया पर पाने फिर गए कोपम स्वईम विरासिनवादी इक कोटेशन्स मुझे नी तेली प्रादर्शन चको चेपिन अपानिच्छी उसके मृत्यू का रास्ता सोच लिया है सही मूर्थ का इंतजार है जोला आज बोला आज बोला भूला आज बोला मुझे सही मोहुरत की जरूरत नहीं, बस एक सही मौक्य की जरूरत है, मार तुंगा उसे, आने वाले चार दिनों के अंदर, उस बंगाराजु की कहानी हमेशा के लिए खाथ। एह, आदी, तुम बंगाराजु को मारने वाले हो? तो तुने सब सुन लिया? सब कुछ. जा के उसे बताएगा? हाँ, बिल्कुल बताओंगा. कुछ. पिटाजे. पिटाजे ! आदे, मैं पच्चीस सालों से एक एक दिन प्रतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना, या उसे मिरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है, ना ही कल्ती करने की कोई कुझाई संदी जी आई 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 दिल पे नहीं लेते नमस्कार अंकल, नमस्कार, कैसे हैं आप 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 रास्ते में कोई तक्लीप नहीं कोई खास दी यह नए करेक्टर को नहीं यह हमारे ब्रह्मो के संदी हैं, कितने बात के बात मिले हैं, अब टाइम मिला, हम ज़रा बिजी थे, जाए अंदर बैठिये आई आई अंदर चलते हैं तुम इतना गुस्सा में क्यों हो, क्या हुआ गुस्सा नहीं तो क्या इनसे प्यार से बात करूँ यह क्या कह रही है, कोई ऐसे बात करता है क्या बार बार इनकी शकल ना देखनी पड़े इसलिए बहुत पहले ही इस घर में आगे आप अंदर चलिए ना अब इस लड़की को क्या हो गया मुझे भी समझ में नहीं आ रहा बीटा अखिर बात क्या है आपने मेरी शादी ही क्यों करवाई थे मेरी खुशी के लिए या फिर इनके घर में नौकरानी का काम करने के लिए ऐसा क्या किया इनोंने ये शादी गले का फंदा बन चुकी है ऐसा लगता है घर में नहीं किसी जेल में रहती हो लाता ठीरे बोलो वो सुन लेंगे सुनने दोने समझ गया ना शादी करके इतनी टेंशन में जीना उससे अचा कवारे रहके आश करो सही का पहे क्या जब देखो दाद दिखाता रहता है कुछ काम दंदा नहीं के तरे बास क्या बड़ों से ऐसे बात करते हैं यही सिखाया हमने तुम्हें एक बात बताओ लता सुबह जल्दी उठने के लिए पढ़ाय लिखाय के लिए साफ सफाय रखने के लिए बड़ों से कैसे बात करते हैं इसलिए या खाना बनाने के लिए बच्पन से लेकर आज तक तुम्हारे ममी पापा ने तुम्हें कितनी बार टोका होगा कभी तुमने उनकी बात का बुरा माना ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझकर टोका होगा ये सोचकर भी टोका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अन बनना हो जाए इन बातों के पीछे शिवेन के प्रेम को देखो, इस तरह गुसे में रिष्टे नहीं तोड़े जाते अंकल आंटी, यहां आईए न, प्लीज देखिए यह नया जनरेशन है, तो आप भी वक्त के साथ बदलिए एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है जिस तरह से वो आपके संसार में बस गई है, आप भी अपने मन से उसे बीटी का दरजा दे कोई भी इंसान अपनी आदते इतनी जल्दी नहीं बदल सकता ये जैसी है, वैसी इसे अपनाने की कोशिश कीजिए आप भी खुश रहेंगे, और ये भी सुखी रहेगी देखे एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकल एक उमर के पड़ाव के बाद, जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी ये आपके रिष्टेदार नहीं आने वाले है बलकि उस वक्त कौन साथ होगा? उस वक्त आपकी बहु साथ होगी और इसके माबाप साथ होगे और यही सच्चाई है अलग रेने से हल नहीं निकलता, सबके साथ रेने में ही सुख है वादा करो, खुच से वादा करो, पेगड़े हुए रिष्टों में फिर से मिठास खोलोगी यह क्या? बिठा, सॉरी पापा क्या रे, इनका मेलो ड्रामा अब तक चल रहा है अरे? इसलिए बुला, अगर शांती से जीना है नहीं, तो शादी के जंजट से दूर रहे इतनी जल्दे तो घरगड़ भी अपना रंग नहीं बदलता किस सोच में डूबे हो? कोई परेशानी है कैसा होता है ना इंसान? जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ पाता, मरने के बाद समझ में आता है मैं समझता हूँ, मुझसे पूछो प्रेम और रिष्टों से बढ़कर कुछ नहीं होता है ना अपनों के साथ रह पाया, ना अपने पूते को प्यार दे पाया बड़ा मकान तो मनाया लेकिन घर नहीं बना पाया चोटी-चोटी बे-मतलबी बातों पर कितना कलिश मझाते हैं ये लोग जीवन है तब-तक प्रेम है, मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं बंगार राजे को जगडालू समझती थी लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई सच का हूँ तो मैं भी यही समझती थी अपने बरताफ पर म्यात शर्मिंदा हो उसने मेरी लाइफ बदल दी तुम दोनों भी धोका खा गई अंदर राम बनके रिष्टों पर लेक्चर देता है बाहर शाम बनके शादी को फालतू बताता है अरे इंसान है नो वे मेरे पापा ने कहा अच्छा लड़का है तेरा पापा उससे कम बेवकुफ नहीं है अगर सच में तेरे पापा ने उस गधे को अच्छा लड़का कहा है ना तो तेरे पापा से बड़ा गधा कोई नहीं है कर ले जो करना है मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से उस दिन वो बंद कमरे में तेरे सब गज़ा सकता था तो फिर ऐसे ठरकी लड़के ने इतने बड़े गोल्डेन चांस को छोड़ा के से मारने से पहले सोचूंगी नहीं तो क्यों उसके लिए तुम मेरे आम के बगीचे में आजाओ चुपके से और ये भी कहना कि वहां तुम दोनों बिलकुल अक्यले होंगे बहुरे कितरा दूले के पैर अपने हाथों से धूंगा ठीक है आपके मेरे बीच बैट लगाते हैं अगर कोई बतम इजी की तो मैं खुद उसे सबक सिखाऊंगी और मैं आपसे आकर माफी मांगोंगी उसी वक्त पर उसने जेंटलमेन के तरह बिहेव किया ना तो आप उससे माफी मांग अपका ना मेरे हारने का सवाल ही नहीं है पर मांग लूंगा लेकिन सोनो ज्यादा ओर एक्टिंग मत करना है वरना उसे शक हो जाएगा रामा कॉम्पेटिशन में बहुत एवाड़ जी चुकी हूं देखते जाए देखते हैं बंगा राजू हां यह रोज रोज क्यों मारे जारी अब कौन सा कांट किया थोड़ा पेट्रोल छिड़का है प्यार की चिंगारी नफरत में बदलेगे बस सब बारिश ना जाए मन होस अगर एतराज ना हो तो कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं आम के बगीचे में आहां ओके कौन-कौन जा रहा है कोई भी नहीं तुम मैं और बस तन्हाई मतलब तुम मैं और कुई नहीं आओगे ना कल सुभा साड़े नौ बजे शार्प आम के बगीचे में फेक्स ओके प्लैन का मियाब हो रहा है अरे पॉपरे बाउली होगी ये तो आम के बगीचे में मिल रही है वो भी अकेले में कुछे-कुछे रखमा पापा मैं आपकी प्राब्लम समझ गया अटेंशन मत लीजे मैं हूँ ना मेरा राजा बेटा सूपर डूपर ये यहां क्या कर रहा है क्यों नहीं आसकता तुम भी तो आए हो वो तो हम बोर हो रहे थे तो यहां टनने आ गया वही वही मैं भी बोर हो रहा था तो खेलने आ गया इधर आओ एक गेम खेलते हैं कौन सा गेम रानिंग रेस वो कटा पेड़ दिख रहा है जो भी उसे पहले हाथ लगाएगा वो बिनर होगा ओके दोड़ोगे ना शुरू करें तो फिर तीन के काउंट पर वान टू थ्री गो झाल हो जिन्ना, बंगाराजू, जिन्ना, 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 जिन्ना कर दो! नंदी यह अपना ही बच्चा है नंदी बंगार राजू चिनन तो ठीक है न चूट तो नहीं आई यह ठीक हूं यह ठीक है इसे कुछ भी नहीं हो चिन्दा मत करो ठीक हूं और कितनी दिर तक सोता रहेगा उठाओ ना इसे अरे सोने दो ना विजारे को अबे अबे तक नहीं युठा अबे तक नहीं युठा युठा अब्सटा आपने मुझे विश कर लिया तक डिफ्ट पी कुरियर से आता ही हो वा मैं ताइंपर नहालूंगा युठा आपने खाना भी खालूंगा और तक युठा ठीक है पर्फिक जा रहे हो नाइस है ज्ट वर्थे शॉड़ जॉड़ झाल भी कि संभाल के क्या रहे उठ गया नौकर से कहो नहाने के लिए पानी गरम करें दादी गालियां देंगे अगर तुम्हारे बद्धे पत्वे कमी रह गई तो कितना जूर बोल रही है कब दाली दे इने हुआ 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 है जानवर को नहला रहा है क्या माफ कीजिए घलती हो कि मैं नहराती हूं पानी डालो देखो तो कितने प्यार से इसका सिर्द हो रही है नहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने लेकिन क्यों मैं कह रही हूं इसलिए ठीक है आर्टी लो यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है खाओ प्रसाद खा लो फिर हमें मंदर जाना है मंदर जाना है उसके क्या जरूरत है मैंने कहां ना जाना है जैसा तम कहो विसकी आदर डाल लो देखते हैं हलो हलो पिटा है यह टिटी हो गया थार्ड पिप्र आट कर्लीजिए क्याआ अब यहां की ड्युचाअ चाई पढ़ी हो तो मैंने की अष्पिटल की ड्यूटी कर लीजिए हाँ कि थैंक्स का लिए वैलकम पिटा राका आई वाई पाई कि पापा से कोई ऐसे बात करता है क्या मैं अपसे मिलना चाहता हूं पापा मुझे आपकी बहुत याद आ रही है बच्पन में ये सारी चिठिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्ट नहीं कर पाया पता है उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं होगा और यहाँ पर वो आएंगे नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते हैं पर पता नहीं क्यों जाहर नहीं करते और जितना वक्त वो मुझे दे रहे हैं न उतना मेरे लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्टी नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फायदा नहीं होगा इस रिष्टे की डूर और कम्सूर ना हो जाए। इसलिए मैं बेमन ही सही लेकिन उनसे बात कर लेता हूँ। सच कहूं तो लाइफ में एक खुशी जैसे कोई चीज रही नहीं है। अपना दुख चुपाने के लिए हर चीज में खुशी ढूने की कोशिश करता। पर अंदर से मैं कितना अकिला हूँ ये तो मैं ही जानता। अरे आ गई पिटा कैसा रहा फंक्शन। बहुत मजाए। आओ खाना खालो। आओ आओ। अभी आई एक मिनेट। फोन देखो। बंगार राजू। उठाओ। हलो अंकल। हाँ, बोलो बिटा। एक जरूरी बात करनी है। क्या हुआ। ये बात मैंने अभी तक नागलक्ष्मी को नहीं बताई है। सोचा पहले आपसे बात कर लू। मुझे उससे प्यार हो गया है। अगर आपको एतराज ना हो तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो। पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ। जितनी इज़त मैं अपने माता पिता की और अपनी दादी की करता हूँ। उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करोंगा। अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में दे दीशे। मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूँ। हाँ ठीक है अंकल। कट करो क्या जवाब दूब बिटा आप इससे अच्छा हम सफ़र मेरे लिए धूट पाएंगे क्या हाथ मूँ दोले खाना ठंडा हो रहा है आज़ा ठीक है तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया मेरी तो समझ में नहीं आता तुम्हारे पापा से बात करता हूँ ठीक हो न रामू हमारे बच्चों को एक दूसरे से प्यार हो गया है यू मिन लव तो फिर सोचना क्या है शादी करवा दो तुनों की पंदरा तारिक का मुहुर्थ है शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हे वाट नेक्स मन्त फिफ्टींद को हाँ वो कहते है ना चटमंगनी और पटब्या जल्दी से टिकेट बुक करवा दो आइक काम कर रमिश उनकी शादी करवा के यूएस भेज दे हानीमून के लिए तीन मेने मेरे साथ भी रह लेंगे हाँ अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपॉइंट्मेंट नहीं दी और कहा कि हनीमून के लिए वहाँ भेज देना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो काडियोलोजिस्ट है ऑपरेशन बहुत इंपोर्टन होते है शादी का क्या हो जाएगे हम योईस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है ये भी ठीक है ये सही कहा है अगर मैं जिन्दा होती तो आज ये शादी बड़ी धूम धाम से करवा थी तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजोई करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूँ दोनों मिलकर धमाल मचाएंगे चलो अखिरकार बंगार राजू के शादी से लोग कितने खुश है दूसरी तरफ इनके बेटियां शादी रुकवानी के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बेटियां ये शादी नहीं हो सकती वह ब्लेसिंग होता है वही तो बोला मेरे चलो काम चला लेंगे थैंक्यू ना चलिए आजो और इन्हें खाना भी ठूस ठूस के खिलाना अपन कैसे हो अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हो आटी आप कैसी हैं तो किसा है ये इंविटेशन कार्ड है आप सबको आना है हां जरूर आएंगे और वाई सब ठीक है अब सुन हमने दोस्तों के लिए बैसलर पार्टी रखिया है और तुझे आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक तुझे मेरे साथ ही रहना है ठीक है ना बिलकुल रहूंगा ठीक है चल फिर चलता है बाई क्या देख रहे हैं आप कुटों पर गौर करो कुछ बेचैन से हो रहे हैं बीचैन तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुटों की हरकत उपर रिसरच करते बैठे हैं कब खात्म करेंगे उसे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अंदेखी शक्ती उसके पीछे है ऐसा कुछ नहीं है वहम हो रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना हो आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा दिल को सुकून चपीस साल से मुझे जिस दिन का इंतजार था आखिर आज वो तिन ना ही कया यह क्या यह क्या क्या रहा है पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को अकीन नहीं हर चौबिस साल में एक बार शिवरात्री के दिन रुद्रा भिशेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंद्र देव की महिमा यमराज का राध्रा और शिव की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बल्कि भंगार राजू की आत्मा है सत्य है मैं साइम साक्षी हूँ अपनी आखों से उस आत्मा को देखाए उस दिन मैं मौत के चंगल से बागल बागल पचा था और तभी मैंने प्रतिज्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुन्वे को भस्म कर दूँगा अगर मैंने अपनी प्रतिज्या पूरी नहीं की तो रुद्राक्ष के साथ प्राण भी त्याब दूँगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को कि कि आत्मा की अगर मैंने के यह सेवाभे प्र exactement है कि वह सब करेंदे नहीं कि आत्मा तुक ऌक divisions यह समान बाल कर दो झाल कर दो, lucky हो जो और राईग का दो झाल को राईगा हुआ झाल कंद। अब क्या करना है पिताजी उसके पोत्य को मारना है जब वो आत्मा उसके भीतर रहो उसे सिर्फ मारना नहीं है भलके तरपां तरपा के मारना है जाओ उससे ढूंड निकालो वो आचरा जश्न बनानी आएगा यह उसका आखरी जश्न होगा कर दो आएगा धन्याओ झाल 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 आगो अब क्या करें? इसे कैसे मारना है? मैं जानता हूँ किसने बेजाए तुझे? किसने बेजाए तुझे? क्यों मारना चाहता है? बोल किसने बेजाए? क्यों मारना चाहता है? अब बस एक अंतिम युद्ध बचा है? क्यों मारना चाहता है? क्यों मारना चाहता है? खांखांगा बना जाएगी चैकाली इसके अंदर जो चेन है वो अभी मंत्रित है इससे उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं करेगी जाओ क्या बात है? स्वागत करने पूरा गाउं खड़ा है देखो दुलन आ गई जरा हटो हटो बेटा नमस्ता अंति बैठो बैठो बेटा तुम क्यों खड़े हो रहे हो? कल इसकी मूँ दिखाईकी रसम है आप सबको आना होगा जरूर आएंगे हमारे जमारे में शादी के बाद ही दुल्ला दुल्लन को देख पाता था पूर फैशन जादी तू होगी ये लो बेटा आओ कैसे लादी कैसे लादी कैसे लादी आओ ये क्या है? कुछ स्पेशल है क्या? मुझे दो बाद में खोल लेना इसे अब पूजा में बैठना है अच्छा कल बंगार राजू के विवा का दिन है हाँ घलात मौत का दिन की चलो पंडिची इंतिजाद कर रहे है अभी नवीनिया शादी बंगार राजू जल्दी से मंदिर पहुँचो हम सब भी वही जा रहे है आप इतनी जल्दी जा रहे है अरे जल्दी तुम्हें ही थी ना, बग पर पहुंच जाना, अरे आदी, इसे लेकर जल्दी आ जाना, देर मत करना, आप जाईए, वहीं मिलते हैं, जरा सुनो तो, मैं मंदिर जा रही हूँ, तुम साथ चलो, नहीं, मैं इसके साथ ही रहुआ, तुम जो, हाँ, ठीक है, चलो आप तुम्हें मंदिर जागा, आप जी दिन tayo बाई, जैसे हमने प्लैन किया था, सब वैसे ही चल रहे हैं लाश को समंदर में फेक दो मेरी बेटी बंगाराजु के प्यार के जाल में फस गई है उससे ऐसी मौत मारूंगा कि देखकर मौत भी काप जाएगी बाई, शादी की बाद छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा शादी के लिए हाँ कहतो, मंडप में पहुचने से पहले उसे खत्म कर देंगे और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा जब तक बंगार राजू के पोते को नहीं मारेंगे, हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे बंगार राजू बंगार राजू क्या हुआ? क्यों चिला रहे? जरा देखो तो उन्हें उसे जिन्दा मत छोड़ना आप फिकर मत करो, ये काम मैं करूँगा तू तो रहने ही दे मनहूस बकरे को हलाल करने के लिए मैं खुद ले आया फिर भी तू कुछ नहीं उखाड पाया लड़की से फोन करवाकर उसे नारियल के बगीचे में बुलवाया तो तुझे मारते हुए वो मंदिर तक ले आया तू क्या करेंगा उसे? उसे अपने हाथों से मारूँगा तो रमीश है? ये तो आस्तीन का साथ निकला भाई, इस बार बच के जाने ना पाए जोग करना है जल्दी करो वो बंगार राजु की आत्मा इस धर्ती पर कब किया चुके पता है तुम्हें? जो नरक मेरे परिवार को दिखाया, वो नरक मैं उसे भी दिखाऊंगा मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूंगा जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नश्ट हो जाएगी क्या क्या रही है? उसे मार के फिर जीवन से भले ही मोक्ष क्यों ना लेलू भगवान ने मुझे हर वक्त इसलिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद कर सको तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा ख़जाना तुम्हारा होगा बतला मेरा होगा मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शेव मंदर लेकर आ रहा है जाओ जाकर बचाओ उसे आदी ये ये अंगोठी अभी मंतरित है शादी में बंगार राजु को ये पहना देना दादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं कर पाएगी अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा बचाओ उसे घड़े-घड़े तमाशा मांदे कुसकी मदद करो रहे आपड़े चाची पोताड़ी है दो अखने चेहीं पोगे रहे रहे रुख जा वो उसे मार रहे और तुम कुछ भी नहीं कर रहे क्या इसलिए मैने जिंदगी भर तुमारी पूजा की थी यही दिन देखने के लिए रोज मंदिर आती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे में सहारा कर दिया मुझे दुखी करके भी तुम्हें चैन में ही मिला इसलिए अज मेरे पोते की जान की पीछे पड़ गए क्या तुम्हें मेरी दुख भरी पुकर सुनाई नहीं दे रहे है अजया चुपा दड़ रहा है यह के सानिया तुम्हारा तुम्हें कुछ करना होगा उसे बचाना होगा परना तुस्ते विश्वास उड़ जाएगा नहीं रुप जाओ आँ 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 पुद्रा वाणनो उदलेरा आँ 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 संपत आँ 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 रे, चिन्न पिल्लोड रहा, ये निचे येद्ध रहा रा, रा, कपड़ रहा रे, उधिले रहा, चच्चपो थड़ रहा मेरा बेका आ गया रामु मेरा एए, काट के रख दो, आज दादा, बेटा, पोता तीनों मरेंगे रामु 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 र ईए लाम सान्में एड़ाबाब। ओशाल semester जए लुए लुए इपको काल वाम सान्में लुए प्रूप आफ और और प्रूप अजए प्रूप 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 आख कर दो आख आख की अज़ीव को आख कि अज़ीव एक झाल बंगा राजो! यह ना कोड़कनी? यहाव! ह। yukhnde! कि दिर्षभemie प्रेंड़ी कोड़ कारींस दॉलने कोड़ कुट। थ्लिथभे हुआ हों... यह कोट ना कोड़िए, कोट आओ इसने तरी शाथी पर पहरका, कुचल डाले तो को मार कमीने को डार इसे तुझे आँ अड़ने की हिमद इसने अब तो आउच्छ पोट ए ये वे बंगा राजू ए चोट कैसे लगी अरे अंकल आप अरे ये क्या नेनिक उसने कुछ निवार्ट सबस्क्राइब बहुत हो कि तेरा ड्रामा अज़ा धर नहीं है अधर अधर श्रख मेरे अधर्य को कर दूद य। जदिए अधरिशव के और विट ज्वार्ब 우리나라 को अधर रहिए आपा शोड़िये आप शूड़िये लगशाइडी य। पापा छोड़िये ना इम अट कैसे हुई तरही ना शोड़िये ना तानक टैल्स ते बाद बाठता हूं दौना भंगा राजो यहा हो तुम ठीक हो नाँ हो तुम तुम ठीक हो ना ने कुछ न भब तुम फिकर मत करो मैं बिल्कुल ठीक हूं मैं बिल्कुल ठीक, कछ नहीं हो और आजू पापा, पापा, क्या हुआ पापा, पापा, बंगा राजू, पापा करिये हल कैसे हुआ पापा, क्या है, पापा, मैं ठीक, आप टेंशन, मतलो, मैं वेसे आप अचानक याप, मेरी बाव है, इसने मुझे फोन करके, मेरी जिम्मेदारी का ऐसाज दिलाया, पहली फ्राइट पकड़के में यहां आगया, आए अए और आए और आट एवेटिंग। यह फैजक यूज को में तूंटेश। कि दादी मा कि क्या ये सच में आभी है आप मुझे ऐसे कैसे छोड़ कर चली गहीं कि पताए कितना रोया धाम है फिर से मत चले जाना यहां मेरे साथ ही रही है पिटा कौन कहां रहेगा उसका फैसला इनके हाद में है जो इस संसार में आया है उसे जाना भी होगा पापा बोलो लाइफ में फरस्ट है मा को इतने करीब से समझा दिल से देखा आपको एक अलगी हिम्मत पैदा हो गई है मुझ में अब यही हिम्मत तुम्हें अपने बेटे में पैदा करनी होगी बच्पन में तो तु इसे छोड़के चला गया लेकर अब इसे छोड़कर कभी मच जाना हमारे जाने का वक्त हो चुका है अब आज के बाद ना हम तुम्हें देख पाएंगे ना तुम हमें देख पाओगे तुम सब अपना खयाल रखना हमारी प्रथा बनाए रखना जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिल की सुरक्षा किये वैसे ही मेरे जाने के बाद मेरा पोता बंगा राजू इस गाउं का दायत तुमने भाएगा लोगों की खुशियों का खयाल रखे जिस प्यार से लोग इ इस तुम भी कमाऊ गए अगब आप दो ए वोगों की लोग मेरे का लग झाने मो